Hello, welcome you all. So आज हमें करना है next topic, continue equations of motion with the help of calculus method. ये प्लस वन में एडिशनल है बिकॉज, uh, ये चीज़ आप नाइन्थ क्लास में नहीं करते हो। नाइन्थ क्लास में आप Equation of motion ज़रूर सॉल्व करते हो, लेकिन वो ग्राफिकल मेथड के साथ करते हो, राइट। सो यहाँ पे ये चीज़ एडिशनल है जो आपको प्लस वन में थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना है इस चीज़ का। कैलकुलस मेथड में हमारे पास आ जाती है derivation integration. Okay, so derivation integration की ऑलरेडी जो वीडियो है मैं अपलोड कर चुकी हूँ, बहुत टाइम की करी हुई है ये वीडियो अपलोड। सो उसका Link मैं आपको ज़रूर दूंगी डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से चेक कर सकते हो। सो ये कैलकुलस मेथड वाला जो है आज हमें ये स्टार्ट करना है, गर्मी बहुत है। So let's start. First equation देखते हैं सबसे पहले। फर्स्ट इक्वेशन के लिए as we know acceleration is equals to, जो बेसिक डेफिनेशन है वो क्या होती है, rate of change of velocity upon time. आपका ये जो d upon dt होता है ना यहाँ पे, इट इज डेरिवेटिव। ओके, जब आप वो वीडियो अच्छे से देख लोगे डेरिवेशन इंटीग्रेशन की तो you will get all the concepts, uh, properly, मतलब वहाँ पे आपको मिल जाएंगे, ठीक है जी। So it's d v upon d t. जो चेंज होता है ना उसको हम डेरिवेटिव बोलते हैं। सो, उसको हम रिप्रेजेंट किसके साथ करते हैं, d अपॉन डी टी के साथ। क्लियर। Now यहाँ पे अभी हमें क्या करना है, ये जो dt वाली, आई मीन जो d वाली चीज़ है, not only dt dv कुछ भी है, ये जो d वाली चीज़ है ना, ये दोनों साइड होनी ज़रूरी है। ओके, because यहाँ पे इंटीग्रेशन करनी है हमने। सो इस dt को उस साइड ले जाओ, it will become a dt is equals to dv। अब देखो इधर भी आ गया एक टर्म, एक टर्म इस साइड भी आ गई। क्लियर। Now जहाँ पे भी d आ जाए उसको सॉल्व करने का तरीका होता है इंटीग्रेशन लेना। ओके, जब आप मैथ्स में भी ये चीज़ पढ़ोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा, जो नॉन मेडिकल स्टूडेंट्स हैं, कि डेरिवेटिव और integration are opposite to each other. Okay, ये एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देते हैं, इस वजह से we'll take integration here. Okay, both sides take integration, both sides. Clear. So integration का साइन कुछ ऐसा होता है, this one equals to यहाँ पे भी आ जाएगी this one. Clear. अब देखो जिसके, जिस भी टर्म के साथ d लगा होता है ना, उसी की हमें लिमिट लेनी होती है। जैसे यहाँ पे किसके साथ है, टाइम के साथ। It means limit क्या होएगी टाइम की, zero to t, initial time zero, final time t. यहाँ पे किसके साथ है, v के साथ, तो it means लिमिट क्या होएगी, initial velocity u, final velocity v। Clear. उसके बाद अब यहाँ पे देखो ये भी चीज इंपॉर्टेंट होती है, जिसके साथ टी ल-, डी लगा होता है ना, उसी की ही इंटीग्रेशन होती है, उसी के वेरिएबल्स की इंटीग्रेशन होती है। यहाँ किसके साथ है, टाइम के साथ। It means ये जो एक्सेलरेशन है उसके अंदर तो टाइम नहीं आ रहा, so it means I can take a outside, ठीक है जी, एज अ कांस्टेंट मैं इसको बाहर ले सकती हूँ। अंदर क्या रह जाएगा, dt ज़ीरो टू टी। यहाँ पे देखो, यहाँ पे तो अभी कुछ है ही नहीं इसके आगे, सो इट मीन्स d और integration will cancel out each other. Okay, वैसे ये ऐसे दिखाते नहीं है, जस्ट आपको समझाने के लिए करा है, बिकॉज प्लस वन में मैथ्स में इस चीज़ का ज़्यादा ध्यान रखा जाता है, Physics के अंदर इतना नहीं वो करते। सो, चल जाता है अगर इतना भी कर दोगे तो। ये हो जाएगा v, यहाँ पे आ गई इसकी लिमिट्स। ये लिमिट्स तब तक चलती रहेंगी जब तक आप, आप उन लिमिट्स को सब्सटीट्यूट नहीं कर देते। ओके, नाउ यहाँ पे देखो सेम यहाँ पे भी कर सकते हैं हम, d और इंटीग्रेशन को कैंसिल कर सकते हैं। इस d को ही खत्म करने के लिए हमें इंटीग्रेशन लेनी पड़ी थी। ओके, सो a आ गया, t आ गया, limit zero to t as it is रखो, इधर v to u to v as it is. Now substitute limits. अब लिमिट्स कैसे सब्सटीट्यूट करते हैं ध्यान से देख लेना एक बार। A तो कांस्टेंट है, इसको तो बाहर, यहाँ पे लिमिट्स का कोई फर्क नहीं है। लिमिट हमेशा इसी वे में सब्सटीट्यूट करी जाती है, upper limit minus lower limit. What is the upper limit here? This one जो ऊपर है t, so it will become t minus, lower limit is zero, so मतलब t minus zero, clear, equals to यहाँ पे भी upper limit is v, lower limit is u, so ये आ जाएगा v minus u। Done. Now t minus zero is t, so ये आ जाएगा a t is equals to v minus u। इसको थोड़ा सा रीअरेंज कर लो, आपकी इक्वेशन आ जाएगी v is equals to u plus a t। U को उस साइड लेगी मैं, प्लस कर दिया। Clear? You can take screenshot ताकि आपको याद रहे बाद में भी ये चीज़। ओके, बीच बीच में मैंने बता भी दिए कॉन्सेप्ट्स आपको, डेरिवेशन इंटीग्रेशन के जो मेन होते हैं, जितना आपको Physics के लिए चाहिए उतना। Okay, now come to next equation. Second जो इक्वेशन होती है ना, वहां पे हम यूज करेंगे वेलोसिटी का formula. What is the formula of velocity? हम नाइन्थ में लिखते थे कि velocity is rate of change of distance. So ये हो गया mathematically, distance is x, d upon d t क्या हो गया, चेंज। ओके, टी हो गया टाइम का। क्लियर? अभी भी हमें सेम चीज करनी है, इस dt को उस साइड ले जाओ क्योंकि d वाला टर्म हमें उधर भी चाहिए। So v d t is equals to d x. Clear? Same चीज, take integration v d t d x, और लिमिट हमेशा लेनी है। यहाँ पे फिर से टाइम आ गया तो लिमिट सेम हो जाएगी जीरो टू टी। यहाँ पे अब आ गया डिस्टेंस। डिस्टेंस को अगर आप देखते हो, डिस्टेंस की आप क्या लिमिट ले सकते हो? डिस्टेंस का मतलब क्या होता है कि इनिशियली तो बॉडी रेस्ट पे है, बाद में चलना स्टार्ट कर देगी सम डिस्टेंस के साथ, तो हम क्या करेंगे, जीरो टू एस लेंगे। ओके, जीरो टू एस इसकी लिमिट आ गई। Now solve it. यहाँ पे देखो, अगर आप वेलोसिटी बाहर निकाल के सिंपल टाइम को सॉल्व कर दोगे ना तो वो ठीक नहीं होगा, क्योंकि अगर हम वेलोसिटी का फॉर्मूला देखें ना, जो हमने फर्स्ट इक्वेशन में प्रूव करा है, फर्स्ट इक्वेशन से वेलोसिटी क्या आई थी हमारे पास, u plus a t.
है ना। इट मीन्स इसके अंदर टाइम आ चुका है, हम दिखा चुके हैं इस चीज़ को। So you have to substitute its value here, u plus a t into d t as it is रहेगा, इक्वल्स टू ये सारा टर्म एज इट इज, इसकी तो कर दो चाहे इंटीग्रेशन इधर वाली साइड से, डी और ये कैंसिल आउट क्योंकि यहाँ पे कोई और टर्म नहीं है। सिंपल क्या बच गया हमारे पास, x, और उसकी लिमिट हमारे पास साथ साथ चलती जाएगी 0 टू एस। डन। नेक्स्ट देखो, जैसे हम मैथ्स में करते हैं ना कि ये जो टर्म है डी टी, इधर से इस वाले नंबर के साथ भी मल्टीप्लाई होगी और इस वाले के साथ भी मल्टीप्लाई होगी, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, मैथमेटिक्स में भी ऐसा ही होता है कि जो ब्रैकेट के बाहर नंबर होता है वो ब्रैकेट के अंदर जितनी भी टर्म्स है सबके साथ मल्टीप्लाई में जाएगा। ओके, सो जब आप ऐसे करोगे तो हमारे पास दो अलग अलग टर्म्स आ जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल यू कहते हो, एक तो ये आ जाएगी 0 to t u d t plus integration भी अलग कर दी मैंने इनकी। नेक्स्ट आ जाएगी a t d t is equals to, यहाँ लिमिट सब्सटीट्यूट कर दो s minus zero. Done. Now इसको सॉल्व करो। अब देखो u तो यहाँ पे कांस्टेंट ही है क्योंकि t वाली टर्म्स चाहिए थी हमें, so u is behaving as constant, so इसको बाहर ले लो, अंदर रह जाएगा dt ओनली, प्लस यहाँ पे similarly a is constant, take it outside, यहाँ क्या रह जाएगा t dt, ये अंदर रह जाएगी टर्म, इधर वाली साइड तो s आ ही गया हमारे पास। ओके, देन नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, u यहाँ पे देखो d और इंटीग्रेशन कैंसिल आउट हो गए, बच गया t और इसकी limit plus a as it is. Now यहाँ पे अब आ गई इंटीग्रेशन जो हम प्रॉपर यूज करते हैं मैथमेटिक्स में। अब यहाँ पे t dt आ गया। इंटीग्रेशन का ना फॉर्मूला होता है कि जब भी आप किसी चीज़ की इंटीग्रेशन करते हो किसी भी टर्म की, सो वहाँ पे क्या हो जाता है, उसकी पावर एक नंबर इंक्रीज हो जाती है। सपोज, सपोज क्या यहाँ पे है ही इसकी 1 दिख ही रही है, t रेज टू पावर 1 ही है ना, खाली पड़ा है t, सो t की 1 है तो आंसर में क्या आ जाएगा इंटीग्रेशन करके t रेज टू पावर 2, और यही 2 जो ऊपर लगाया है यही आ जाता है डिवाइड में। ये रूल होता है इंटीग्रेशन का। जब आप इंटीग्रेशन को बहुत अच्छे से पढ़ोगे, ठीक है, फिर आपको ये ज़्यादा डीपली आएंगे, बट यहाँ पे मैं आपको इतना डीप नहीं करवाऊंगी, ठीक है, क्योंकि हमें, मैंने आपको ऑलरेडी बोल दिया कि इन सब चीज़ों की जो वीडियो है वो ऑलरेडी अपलोडेड है चैनल पे, तो आप चेक कर सकते हो वहाँ से। एक प्रॉपर आर्टिकल है प्लस वन के अकॉर्डिंग कितनी डेरिवेशन और इंटीग्रेशन करनी है हमने, ओके, वो सारा वहाँ पे समझाया हुआ है। सो ये आ गया हमारे पास। Now just substitute the limits, yes को इधर लिख लेते हैं हम। ये आ गया u, देखो यहाँ पे लिमिट सब्सटीट्यूट करोगे t माइनस जीरो आ जाएगा, तो वो t ही आ गया, डायरेक्ट लिख दो। ऐसे ही यहाँ पे ये तो 2 तो कांस्टेंट है, ये भी बाहर निकाल लो, तो ये आ गया वन बाई टू ए।
अब बचा ऊपर टी स्क्वायर। सिमिलरली जैसे यहाँ पे t माइनस जीरो आना था, यहाँ भी तो वही आएगा, t माइनस जीरो की whole square, t minus zero तो t होता है, तो आंसर में क्या आ जाएगा, t square. So this is your final second equation of motion. You can take screenshot, clear, ताकि आपको इजीली समझ आ जाए ये अच्छे से। ठीक है जी, स्क्रीनशॉट लेके रख लो आप जिन्होंने नोट डाउन नहीं करा। Now come to next equation of motion. Next equation में हम दोबारा से एक्सेलरेशन का फॉर्मूला उठाएंगे, बट उसमें कुछ एडिशंस करेंगे अपनी तरफ से। So come to this equation. As we know acceleration is equals to dv upon dt, है ना। गर्मी कितनी है, dv upon dt हो गया। तो एडिशन हमने क्या करनी है यहाँ पे, I will multiply and divide this term by dx. अपनी तरफ से मैंने इसको मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया dx के साथ। dx is what, rate of change of distance. कोई फर्क नहीं पड़ा, चाहो तो कैंसिल आउट करोगे तो वन ही आ जाएगा, ठीक है, बट कैंसिल आउट नहीं करना हमने तभी तो लगाया है क्योंकि इसका कुछ यूज है यहाँ पे। नाउ मैं क्या कर सकती हूँ, dv upon dx को एक साथ लिख सकती हूँ, मल्टीप्लाई dx upon dt को एक साथ लिख सकती हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है ना इसमें, ध्यान से चेक कर लो एक बार। सो एक्सेलरेशन हमारे पास आ गई dv upon dx, dx upon dt। Okay, now dx upon dt क्या होता है हमारे पास, this one dx upon dt, it is velocity, है ना, rate of change of distance is known as velocity. और dv upon dx तो मैं एज इट इज लिख देती हूँ यहाँ पे, क्लियर, ठीक है जी। नेक्स्ट फिर से हमें सेम करना है, इस dx को उधर ले जाओ क्योंकि हमें उस साइड भी चाहिए एक x, d वाली टर्म, यहाँ पे ये आ जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में ले लो Integration. Integration देखो अब ये x है यहाँ पे, मतलब डिस्टेंस, तो लिमिट भी आएगी डिस्टेंस की जीरो टू एस। यहाँ वेलोसिटी है, लिमिट आएगी वेलोसिटी की u to v, clear. Now just integration करनी है हमने। सो, यहाँ देखो a बाहर आ जाएगा, कांस्टेंट है। X की जब आप करोगे Integration तो क्या आ जाएगी हमारे पास, सिंपल x आ जाएगा ना, dx की जब करोगे, है ना, d और ये कैंसिल आउट हो जाएगा, x आ गया और लिमिट एज इट इज रहेगी इसकी, क्लियर। यहाँ पे अब जैसे हमने टाइम वाले केस में करा था ना कि v की पावर कितनी है यहाँ वन, तो इट मीन्स Integration करके कितना आ जाएगा, v स्क्वायर अपॉन टू, और यहाँ इसकी आ गई लिमिट।
Done. Now solve it. यहाँ लिमिट सब्सटीट्यूट करोगे, you will get s minus zero, upper limit minus lower limit is equals to, यहाँ पे वन बाई टू बाहर ही ले लो बिकॉज वो तो कांस्टेंट है, उसको लिमिट का कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, है ना। सब्सटीट्यूट लिमिट से अब पहले v है तो यहाँ सब्सटीट्यूट करोगे, v की जगह पे v square as it is ही आ जाएगा, माइनस लोअर लिमिट क्या है, u, सो इट मीन्स यहाँ क्या सब्सटीट्यूट करेंगे, u square. Done. Now it is A S और ये ऐसा आ गया हमारे पास। नाउ ये जो टू है उसको उधर ले जाओ तो you will get your third equation of motion. Done. हाँ, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। डन। सो ये होगी हमारी कैलकुलस मेथड के साथ तीन इक्वेशंस ऑफ मोशन। बहुत ही ज़्यादा इजी टॉपिक है। आप चाहो तो मैं आपको दोबारा से जो इंटीग्रेशन और डेरिवेशन की वीडियो है वो अपलोड कर दूंगी, बना के दे दूंगी, तो आप कमेंट सेक्शन में टाइप कर सकते हो if you want to clarify your concept, है ना। So please stay in touch with this channel, and अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो please subscribe my channel and press the bell icon for further notifications. Thank you, thank you so much for watching this video.